Hi guys, welcome और welcome back to my channel Triple P Corner. So guys, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ mansoon makeup hacks, जिससे आपका जो भी मेकअप कर रहे हो वो mansoon के सीज़न में बहे भी ना और लॉन्ग लास्टिंग रहे। अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल हो या फिर आप ऑफिस जाते हो तो ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप किसी भी फंक्शन में जाना चाहते हो जहाँ पे मिनिमल मेकअप करना होता है तो भी आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। यहाँ पे मैंने ऑफिस के लिए मेकअप लुक क्रिएट किया है, मतलब मैं ऑफिस जा रही थी इसीलिए मैंने ये वाला शर्ट जो ओवर साइज है मेरे से वो मैंने डाला है और नीचे मैंने जीन्स डाली है। तो इस तरह से मैं कर रही हूँ और मैं ऑफिस जा रही हूँ, तो इसीलिए ये वीडियो जो है ना वो मैंने बनाया है आपके लिए। तो मैं किस तरह से मेकअप करती हूँ जिससे मेरा मेकअप और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहता है, दिन भर टिका रहता है। कभी-कभी बस टचअप करना पड़ता है, बाकी मैं ऐसी होती हूँ वैसे ही होती हूँ। मैं घर पे आती हूँ तो मैं वैसे ही होती हूँ। तो यही आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकती है। अगर आपको किसी फंक्शन में जाना हो ना तो ज़्यादा मेकअप नहीं करना, क्योंकि इस सीज़न में ज़्यादा मेकअप करोगे ना तो उसका को कुछ भी इसका ना आपको डिफरेंट नहीं दिखेगा, वो मेकअप बह जाएगा या फिर स्वेट आ जाएगा तो वो चला जाएगा, या फिर बारिश के पानी से भी वो चला जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा बड़ा कार्य मतलब जो फंक्शन है वो है या फिर आपकी शादी है ऐसा कुछ है तो मेकअप ठीक है, लेकिन ज़्यादातर आप ना ये वाला मेकअप ट्राई करना, तो ये वाला मेकअप बहुत अच्छा होने वाला है। उसके साथ साथ इसमें बहुत सारे hacks मैंने बताए हैं, तो अगर आप ये ट्राई करोगे ना तो आपका मेकअप जो है ना वो लॉन्ग लास्टिंग ज़रूर रहेगा और पानी के साथ ना वो बहेगा भी नहीं। तो चलते हैं गाइज हमारे वीडियो की तरफ। मैं अपने मेकअप की स्टार्टिंग skincare से करती हूँ। सबसे पहले तो आप अपने फेस को वॉश कर लो, उसके बाद कोई भी टोनर आपके पास हो वो आप यूज़ कर लो, या फिर आप गुलाब जल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। रेनी सीज़न में टोनर इंपॉर्टेंट है because ये क्या करता है, आपके पोर्स को क्लॉग होने से बचाता है, उससे आपको ब्रेकआउट्स या फिर पिंपल्स, एक्ने नहीं होते। मैं टोनर लगाने के बाद क्या करती हूँ, थोड़ा सा हल्का हल्का ना अपने फेस को मसाज देती हूँ, वो भी आप कर सकते हो। Next my second hack is moisturiser. आप कोई भी वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र या फिर ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र यूज़ कर लो, क्योंकि इस टाइम पे स्किन में बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं, तो आप स्किन के ऑयल को या फिर स्किन के मॉइस्चर को मेंटेन करने के लिए हमें मॉइस्चराइज़र की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो आपके पास कोई भी वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र या फिर आपके पास कोई भी ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र हो तो आप उसे यूज़ कर सकते हो। अनदर हैक is, जब भी आप skincare करो तो कुछ देर बाद अपने स्किन को रीड करो कि आपके स्किन को फाउंडेशन चाहिए या फिर नहीं चाहिए। मैंने यहाँ देखा कि मुझे ना हल्का हल्का कहीं कहीं स्पॉट था और मुझे वो करेक्ट करना था, तो मैंने क्या किया, ये मेरे पास कंसीलर है वो मैंने चूज़ किया। ये है मिस केल का कंसीलर, वो मैंने यूज़ किया और उससे मैंने अच्छे से जहाँ जहाँ स्पॉट है ना और करेक्ट करना है वहाँ वहाँ लगा लिया।
और अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से, जो डैम ब्यूटी ब्लेंडर होता है ना, उसकी हेल्प से मैंने उसे ब्लेंड किया। बस इतना ही करना है, क्योंकि बेकार में आप फाउंडेशन यूज़ कर रहे हो तो क्यों करना गाइस। बस अगर कंसीलर से काम हो रहा है ना तो बस कंसीलर ही यूज़ कीजिए। सो mansoon में कंसीलर इज़ अ बेस्ट. जहाँ जहाँ आपको स्पॉट है, करेक्ट करना है, वहाँ वहाँ लगाइए, तो आप देखना आपका स्मूथ सा बेस मिल जाएगा। कंसीलर लगाने के बाद मैंने अपने बेस को सेट किया है using my purple compact powder. आप चाहे तो लूज पाउडर भी लगा सकते हो। ये मेरा जो कॉम्पैक्ट पाउडर है ना, वो मेरे मेकअप को अच्छे से सेट कर लेता है। तो आपके पास कोई भी ऐसा कॉम्पैक्ट पाउडर हो जो आपके मेकअप को अच्छे से सेट कर लेता है, तो उसी का इस्तेमाल करके आपको आपको मेकअप को जो बेस बनाया है ना आपने, उसे आपको सेट करना है। नेक्स्ट मैंने अपने ब्राउज़ को ग्रूम कर लिया है और अब मैं उन्हें सेट कर रही हूँ। जब भी आप अपने ब्राउज़ को फिल करो तो यूज़ पेंसिल या फिर gel base product, do not go for powder product. नहीं तो क्या होता है, हवा से ही वो उड़ जाएगा या फिर पानी वगैरह आपके मुंह के ऊपर आएगा ना रेनी सीज़न का, तो वो ना चला जाता है, बह जाता है आपका मेकअप जो भी आपने लगाया ना ब्राउज़ के ऊपर पाउडर, वो बह जाता है। तो आपको ओनली बस जो भी मेरा जो भी जेल बेस्ड प्रोडक्ट होता है या फिर पेंसिल होता है ना, वो यूज़ करना है। उसके बाद फॉर my blush और lipstick I use cream blush, lip और चिक टिंट या फिर मैट लिपस्टिक। ये इस्तेमाल करने से ज़्यादा देर तक जो प्रोडक्ट है ना वो आपके फेस के ऊपर टिका रहेगा, जल्दी से गीला होने से ख़राब नहीं होगा। मैं पर्सनली चिक और लिप टिंट जो होते हैं वो लगाना पसंद करती हूँ। उससे ना आपको टचअप का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा कि बार-बार आपको लगाना पड़े। आप एक ही बार लगा के छोड़ दो, उसके बाद आप जितनी देर ऑफिस में रहोगे, कॉलेज में रहोगे या फिर किसी भी प्रोग्राम में जाओगे ना, तो आप देखना आपका प्रोडक्ट है ना वो टिका रहेगा। और मैं क्या करती हूँ, कोई भी आई शेडो यूज़ नहीं करती और उसी ही लिप चीक टिंट को मैं आई शेडो यूज़ करती हूँ और उसके बाद मैं कॉम्पैक्ट से ना उसे सेट कर लेती हूँ। गाइस सच बता रही हूँ, इतना ही मेकअप आपको रेनी सीज़न में काम आने वाला है। मैं दिखाऊंगी बहुत बहुत मेकअप और आप करने जाओगे और वो टिकेगा नहीं तो क्या मतलब है उसका। तो इतना मेकअप करोगे ना तो ये मेकअप टिका भी रहेगा और अच्छा भी दिखेगा। नेक्स्ट, अगर आपको लाइनर लगाना है तो आप लगा सकते हैं। उसके लिए आपको कोई भी वाटर बेस, जो भी वाटर प्रूफ जो लाइनर होता है ना, आईलाइनर, वो आपको लेना है और वो लगाना है। तो मैं तो बेसिकली यूज़ करती हूँ काजल ही प्रेफर करती हूँ, जो भी वाटरप्रूफ काजल होता है वो लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने शुगर का वाटरप्रूफ काजल लिया है और उसी से मैं अपने एज ए लाइनर में उसे इस्तेमाल कर रही हूँ। और उसके बाद मैं इसे ना हल्के हल्के हाथों से मतलब ब्रश लेती हूँ छोटा सा और उसे ब्लेंड करती हूँ तो वो अच्छा लुक देता है। और एज ए काजल भी मैं इसे ही यूज़ करती हूँ। तो आपको ना ये बहुत अच्छा लुक देने वाला है। सच में गाइस ये करके ज़रूर देखना। मुझे लाइनर से ज़्यादा ना इससे यूज़ करना बहुत पसंद है और इसे ना सेट भी आप कर सकते हैं कॉम्पैक्ट से वगैरह या फिर जो ब्राउन कलर होता है ना आई शेडो का, उससे भी आप सेट कर सकते हैं। तो ये ज़्यादा देर तक टिका भी रहता है। नेक्स्ट हैक है I love using mascara. तो रेनी सीज़न में ना आपको हमेशा वाटरप्रूफ मस्कारा लगाना चाहिए। उससे क्या होगा कि आप वो बहुत नीचे नहीं आएगा और जब भी आपको ना कोई भी वाटर का या फिर रेनी सीज़न का जो भी पानी होता है ना वो आपके फेस पर अगर गिरे भी तो आपका फेस पूरा काला भी नहीं होगा। तो वो ना अच्छे से टिका रहता है आपके आँखों के ऊपर। तो आपको ना उससे ही यूज़ करना है और उससे ही प्रेफर करना है। नेक्स्ट मैं क्या करती हूँ, जो कॉम्पैक्ट होता है ना उससे मैं अपने अंडर आइज़ को या काजल को मैं सेट कर लेती हूँ। उससे क्या होता है वो प्रोडक्ट ना अच्छे से टिका रहता है और अंडर आइज़ ना ज़्यादा देर तक टिके रहते हैं। और रेनी सीज़न के कारण हमें ये करना चाहिए, इससे हमारा मेकअप भी ज़्यादा देर टिका रहेगा और जो भी हमने काजल लगाया ना वो भी टिका रहेगा। कई लड़कियों को ना फेक आईलैशेस या फिर कॉन्टैक्ट जो लेंसेज होते हैं ना वो लगाना बहुत पसंद होता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये ना ये जो दोनों है ना वो आपको रेनी सीज़न में नहीं लगाने चाहिए। अगर आप फेक आईलैशेस लगा रहे हो ना तो वो ना निकल जाएंगे। जो भी आप रेनी सीज़न में जाओगे ना तो आपके वो फेक आईलैशेस पानी की वजह से ना निकल जाते हैं। और उसके बाद जो आप कॉन्टैक्ट लेंसेज यूज़ करते हो ना तो ये ये तो आपके पानी की वजह से ना टूट तो जाएंगे या फिर आपके आँख से निकल ही जाएंगे। तो आपको ना कॉन्टैक्ट लेंसेज और फेक आईलैशेस को अवॉइड ही करना है इस सीज़न में। तो आपको अगर आपको कोई बड़ा फंक्शन है तो आप यूज़ कर सकते हो, अगर आप बाहर नहीं जा रहे हो तो आपकी शादी वगैरह है ना तो ठीक है, लेकिन अगर बाहर जा रहे हो, किसी फंक्शन में जा रहे हो या फिर रेन के कॉन्टैक्ट में आओगे ना तो आप बिल्कुल भी इसे यूज़ मत करना। गाइस सच बता रही हूँ, इतना ही मेकअप करके आपको जो भी इयररिंग्स डालने हैं या फिर आपको जैसे भी हेयर स्टाइल करना है, जिससे भी के लिए आप जा रहे हो, कॉलेज जा रहे हो या फिर आप ऑफिस जा रहे हो या फिर फंक्शन के लिए जा रहे हो ना, तो आप उसे मेकअप कर सकते हो, मतलब उसे ज्वेलरी वगैरह डाल सकते हो, हेयर स्टाइल वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे मैं ऑफिस जा रही थी इसलिए मैंने ये सब कुछ डाला और मैं रेडी हो गई। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरह से ऑफिस वगैरह के लिए मेकअप करती हूँ। इतना ही आप मेकअप करोगे तो आपको ना ये टिका भी रहेगा और अच्छा भी दिखता है। तो आप बिल्कुल इसे ट्राई करना और फिर मुझे कमेंट्स में बताना गाइस कि आपको ये कैसा लगा। तो पर्सनली कहूँ तो ये मुझे बहुत पसंद आया है गाइस। अगर आपको पसंद आता है ना तो मेक श्योर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना गाइस। और आप देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आ चुका है, तो आप ज़रूर इसे ट्राई करना।
तो सभी hacks इस तरह से थे। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और हेल्पफुल लगा हो। तो प्लीज़ कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कितना हेल्पफुल हुआ है, या फिर आपने ये वाला लुक ट्राई किया है ना, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना, या फिर आप मुझे Instagram पे भी टैग कर सकते हो। तो मेक श्योर गाइस कमेंट करना और लाइक करना मत भूलिए। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you thank you so much. तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.